हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Technical Update में। आज की जो वैकेंसी है NTPC limited के तरफ से निकल के आ रही है, जिसमें जूनियर इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर के रिगार्ड में वैकेंसी है। इसमें सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए वैकेंसी रखा गया है। ऑल इंडिया का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। इसमें सैलरी आपको काफ़ी अच्छा खासा करीब सत्तर से अस्सी हज़ार पर मंथ पे किया जाएगा। बिल्कुल ही latest and official government job रहने वाली है। तो चलिए हम इसके डिटेल से ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पर विजिट करते हैं। यह इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट रखा गया है, जो कि बिल्कुल ही लेटेस्ट में जारी किया गया है। यहाँ पर इंजीनियर पोस्ट के रिगार्ड में वैकेंसी है। काफ़ी अच्छा खासा आपको सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें टोटल जो वैकेंसी आपका रखा गया है एक सौ रखा गया, जिसमें सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल का कंबाइंड रखा गया है। इसमें name of the post mention कर दिया गया है। इंजीनियर इलेक्ट्रिकल इलेक्शन के लिए टोटल जो आपका वैकेंसी रखा गया तीस रखा गया है। इसमें minimum education qualification B B tech electrical, electricals and electronics में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और इसके साथ ही मिनिमम चार साल का एक्सपीरियंस यदि आपके पास रिलेवेंट फील्ड में है तभी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार से इंजीनियर पोस्ट के रिगार्ड में मैकेनिकल के लिए वैकेंसी है। टोटल जो वैकेंसी इसमें रखा गया है थर्टी फाइव रखा गया है। एज it is आपके पास मैकेनिकल प्रोडक्शन में बी बी टेक है तो फिर भी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। चार साल का एक्सपीरियंस इसमें भी मांगा गया है रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस में, तभी इसमें आप एलिजिबल रहेंगे। और सिविल के लिए जो टोटल वैकेंसी रखा गया थर्टी फाइव रखा गया, जिसमें सिविल या कंस्ट्रक्शन में आपके पास बी बी टेक और चार साल का एक्सपीरियंस रखा गया है। इसका maximum age limit thirty five years रखा गया, जिसमें एज रिलैक्सेशन आपको as per rules government of India के अनुसार प्रोवाइड किया जाएगा, जिसका बेसिक पे पचास हज़ार पर मंथ आपको स्टार्टिंग में रहेगा। इसमें कई तरह के अलाउंसेज को ऐड करके ओवरऑल जो आपका ग्रॉस सैलरी बनने वाला है सत्तर से लेकर अस्सी हज़ार बनने वाला है, तो काफ़ी अच्छा खासा आपको सैलरी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। यहाँ पर डिटेल से वैकेंसी का ब्यौरा मेंशन कर दिया गया है। इसमें ऑल इंडिया का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। अप्लाई करने के प्रोसेस की बात करें तो इसका अप्लाई लिंक आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, या आप इसके कैरियर सेक्शन में विजिट करके भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए तीन सौ रुपया और SC, ST, PWD, ex serviceman, women candidate को बिल्कुल ही एग्जेम्प्टेड कर दिया गया है। उनको किसी भी प्रकार का एप्लीकेशन फ़ी पे करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर पे करने के लिए अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड प्रोवाइड कर दिया गया है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर देख करके इसका एप्लीकेशन बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से लेकर तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस तक चलने वाला है। तो जो भी एलिजिबल और इंटरेस्टेड कैंडिडेट होते हैं अप्लाई करिए।